हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। हमने स्टार्ट किया था b pharmacy 4th sem Pharmacognosy में यूनिट नंबर 4, और यूनिट नंबर 4 में हमने स्टार्ट किया था Secondary metabolite, जहां पर लास्ट लेक्चर में हमने कवर किया था एल्केलॉइड। एल्केलॉइड के हमने देखे थे definition, classification, properties and identification test of alkaloid. आज का जो आपका लेक्चर है वो है glycosides के ऊपर। यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं glycosides की definition, classification, properties and identification test. तो चलिए स्टार्ट करते हैं ग्लाइकोसाइड को, और लेक्चर को ध्यान से सुनना, पूरा ग्लाइकोसाइड इसी लेक्चर में याद हो जाएगा और ये ग्लाइकोसाइड आपको फिफ्थ सेमेस्टर में भी काम आएगा, तो लेक्चर इंपॉर्टेंट है। चलिए लेक्चर को शुरू करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप Telegram से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं glycosides को। glycosides आपको फिफ्थ सेमेस्टर में भी डिटेल स्टडी करना है, तो लेक्चर को ध्यान से सुन लेना। देखो glycosides की अगर मैं बात करूँ तो glycosides में क्या होता है, एक तो ग्लाइकोन पार्ट रहता है और एक ए ग्लाइकोन पार्ट होता है। हमें पता है कि glycosides एक Secondary metabolite है, जहां पर एक तो ग्लाइकोन पार्ट होता है और एक ए ग्लाइकोन पार्ट होता है। जो ग्लाइकोन पार्ट होता है उसका मतलब है वो शुगर वाला पार्ट है, और जो ए ग्लाइकोन पार्ट होता है उसका मतलब है वो नॉन शुगर वाला पार्ट है। तो जो glycosides होते हैं वो दो चीज से मिलके बनते हैं, ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन। ग्लाइकोन जो है शुगर वाला पार्ट होता है, ए ग्लाइकोन जो है नॉन शुगर वाला पार्ट होता है। और यहाँ पर ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में ये जो बॉन्ड आपको दिखा रखा है ये होता है glycosidic bond. This one is glycosidic bond. तो हमने देखा कि ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन पार्ट जो है आपस में अटैच रहते हैं with the help of glycosidic bond. And हमने देखा जो ग्लाइकोन होता है उसका मतलब शुगर होता है। एग्जाम्पल अगर मैं देखूं तो ग्लूकोज। और जो नॉन ग्लाइकोन होता है या फिर आप बोल लो ए ग्लाइकोन होता है उसका मतलब होता है नॉन शुगर। और अगर इसका एग्जाम्पल मैं देखूं तो अल्कोहल और फिनॉल। ठीक है, अगर मैं बात करूं थेरेप्टिकली एक्टिव कौन रहता है, तो थेरेप्टिकली एक्टिव रहता है ए ग्लाइकोन पार्ट, मतलब यही जाके बॉडी में एक्शन शो करता है, ये थेरेप्टिकली एक्टिव है। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या देखा कि ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन पार्ट अटैच होता है with the help of glycosidic bond. Aglycone जो है थेरेप्टिकली एक्टिव रहता है, ए ग्लाइकोन का मतलब नॉन शुगर, एग्जाम्पल देखो तो अल्कोहल फिनॉल, और ग्लाइकोन का मतलब शुगर, एग्जाम्पल देखो तो ग्लूकोज। ठीक है, एक बात और ध्यान रखना, जितना ज्यादा ग्लाइकोन पार्ट, अगर मान लीजिए किसी ग्लाइकोसाइड में ग्लाइकोन बहुत ज्यादा है, हमने देखा glycosides किससे मिलकर बना है, ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन से, पर मान लीजिए किसी ग्लाइकोसाइड में ग्लाइकोन पार्ट बहुत ज्यादा है, मतलब शुगर वाला पार्ट बहुत ज्यादा है, तो वो उतना ही ज्यादा वाटर सोल्यूबल रहेगा।
अगर किसी ग्लाइकोसाइड में ग्लाइकोन वाला पार्ट बहुत ज्यादा है तो उसकी वाटर सोल्यूबिलिटी भी उतनी ही ज्यादा होगी। ये सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हैं, ग्लाइकोसाइड स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप जानते हैं ग्लाइकोसाइड जो होते हैं वो naturally occurring complex organic compound है। नेचुरली अकरिंग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि नेचर से मिल रहे हैं, प्लांट से मिल रहे हैं, जिसमें एक तो शुगर पार्ट होता है, एक नॉन शुगर पार्ट होता है। हमने देखा एक तो ग्लाइकोन होता है, एक एग्लाइकोन होता है, शुगर नॉन शुगर, दोनों अटैच होते हैं with the help of glycosidic bond. यहाँ पर ये देखो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ठीक है। एग्जाम्पल अगर मैं देखूं glycosides की कि कौन कौन से glycosides होते हैं, तो डिजिटॉक्सिन जो कि आपको फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ना है, डिजिटेलिस वगैरह, ग्लिसराइजिन ये मुलेठी बोलते हैं, लिक्वेरियस मुलेठी, और भी कई सारे हैं जैसे एलोए वगैरह। तो ये एग्जाम्पल्स हो गए आपके glycosides के। ये स्ट्रक्चर आपको नहीं याद रखनी है, जिसकी श्रद्धा है वो देख सकता है, कोई काम नहीं आएगी। आगे देखेंगे यहाँ पर ग्लाइकोन पार्ट के एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया ग्लूकोज, और भी है जैसे रेमेनोज, गैलेक्टोज, मैनोज। और अगर ए ग्लाइकोन पार्ट की मैं बात करूं तो ए ग्लाइकोन पार्ट में मैंने आपको बताए थे एग्जाम्पल अल्कोहल एंड फिनोल। तो यहाँ पर आप देखिए ए ग्लाइकोन पार्ट के एग्जाम्पल आपको मिलेंगे अल्कोहल एंड फिनोल, ठीक है। स्टेरॉइड्स वगैरह भी होते हैं, फ्लेवेनॉइड्स वगैरह भी होते हैं। नाउ डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, glycosides आपको कहाँ कहाँ मिलेंगे, तो ये आपको लाइक डिजिटेलिस में मिलेंगे, लेग्यूमिनेसी में मिलेंगे, एपोसाइनेसी में मिलेंगे, रूटिएसी में मिलेंगे, ठीक है। कई सारी फैमिली में आपको देखने को मिलेंगे, एंथ्रासिन वगैरह में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं properties ऑफ ग्लाइकोसाइड। Glycosides की प्रॉपर्टीज, सबसे पहली प्रॉपर्टी आपको दे रखी है फिजिकल प्रॉपर्टी। तो जो glycosides होते हैं वो क्रिस्टलाइन होते हैं या फिर एमोर्फस होते हैं, सॉलिड होते हैं, नॉन वोलेटाइल होते हैं। तो आप याद रखिए glycosides are crystalline in nature, amorphous in nature, solid in nature, non volatile in nature. चार पॉइंट याद हो गए, crystalline, amorphous, solid, non volatile. अगर मैं glycosides की सोल्यूबिलिटी की बात करूं तो मैंने आपको कहा जितना ज्यादा ग्लाइकोन पार्ट उतना ज्यादा वो वाटर में सोल्यूबल, ये आपको लिख देना है। उसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर ए ग्लाइकोन की सोल्यूबिलिटी की बात चल रही है, मतलब ग्लाइकोन वाले पार्ट की तो बात हो गई सोल्यूबिलिटी की, अब ए ग्लाइकोन वाले पार्ट की बात कर रहे हैं। तो ए ग्लाइकोन वाला जो पार्ट होता है वो सोल्यूबल होता है नॉन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट पे। नॉन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ए ग्लाइकोन वाला पार्ट जो है सोल्यूबल होता है और वाटर में इनसॉल्यूबल होता है। देखो ये बात ध्यान रखना, वाटर में इनसॉल्यूबल ए ग्लाइकोन होता है और वाटर में सोल्यूबल ग्लाइकोन होता है। ग्लाइकोन जो होता है ना वो तो पानी में घुल जाता है, पर ये जो ए ग्लाइकोन वाला पार्ट है ना ये पानी में नहीं घुलता, इनसॉल्यूबल होता है। ये देखो ए ग्लाइकोन वाला इनसॉल्यूबल होता है। साथ ही साथ अगर मैं ओवरऑल glycosides की बात करूं तो glycosides आर ऑप्टिकली एक्टिव, और ये कैसे होते हैं, लीवो रोटेटरी होते हैं। Glycosides are laevorotatory in nature.
मोस्टली जो glycosides होते हैं वो बिटर टेस्ट के होते हैं, कड़वे होते हैं। जैसा कि आपने देखा था alkaloids are bitter in nature, तो वैसे ही glycosides are bitter in nature. और जैसा कि मैंने आपको बताया जितना ज्यादा शुगर होगा उतना ज्यादा वो सोल्यूबल होगा वाटर में, पोलर नेचर का मतलब वाटर में। नाउ केमिकल प्रॉपर्टीज देखते हैं। These are the physical properties जो हमने देखी ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन वाली। अब केमिकल प्रॉपर्टीज में क्या है, सबसे पहला हाइड्रोलाइसिस। जो हमारे पास ग्लाइकोसाइड है वो ग्लाइकोसाइड का हम हाइड्रोलाइसिस कर सकते हैं। glycosides को अगर हाइड्रोलाइज करेंगे, glycosides को अगर तोड़ के देखेंगे तो वहां पर मिलेगा ए ग्लाइकोन और ग्लाइकोन पार्ट। जैसा कि आप सभी जानते हैं ए ग्लाइकोन का मतलब नॉन शुगर, ग्लाइकोन का मतलब शुगर। तो जब glycosides को मैंने हाइड्रोलाइज किया एसिड की प्रेजेंस में या फिर एंजाइम हाइड्रोलिसिस किया, तो उस कंडीशन में क्या हुआ, ए ग्लाइकोन और ग्लाइकोन पार्ट अलग अलग हो गए। ये एग्जाम्पल आपको याद नहीं रखना है, ठीक है, ये सिर्फ एक्स्ट्रा नोट्स है, जिसको एक्स्ट्रा पढ़ना होता है उसके लिए लिखे हुए हैं। बट glycosides वैसे ही हमारे पास बहुत डिटेल में हो चुका है। अभी देखिए यहाँ पर एल्कलाई हाइड्रोलाइसिस भी होती है, एंजाइमेटिक हाइड्रोलाइसिस भी होती है। ये आपको लिखना है कि alkali hydrolysis is also possible, enzymatic hydrolysis is also possible in glycosides. And hydrolysis के दौरान ग्लाइकोलाइसिस किस, glycosides किसमें टूटता है, हमारे ग्लाइकोन और ए ग्लाइकोन पार्ट में टूटता है। ग्लाइकोन जो है शुगर पार्ट है, ए ग्लाइकोन जो है नॉन शुगर पार्ट है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको दे रखा है classification ऑफ ग्लाइकोसाइड। तो जो ग्लाइकोसाइड है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ग्लाइकोन और ए ग्लाइकोन पार्ट से बना है और इनके बीच जो बॉन्ड होता है वो होता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। अब यहाँ पर आपको बोला है कि glycosides को क्लासीफाई करो, तो glycosides को हम क्लासीफाई करते हैं on the basis of glycone part, aglycone part, on the basis of glycone part, on the basis of aglycone part and on the basis of linkage between glycone and aglycone. तीन चीजों पर हम डिवाइड कर रहे हैं स्टार्टिंग में। तो देखो तीन चीजें बताता हूं पहले तो। एक तो ग्लाइकोन के बेसिस पे हम क्लासीफाई कर रहे हैं, ए ग्लाइकोन के बेसिस पे हम क्लासीफाई कर रहे हैं, ठीक है। और तीसरा क्या है, इनके बीच में जो बॉन्डिंग है ना ग्लाइकोसिडिक, उनके बेसिस पे हम क्लासीफाई कर रहे हैं। तो on the basis of linkage between glycone aglycone, पहला वाला लिंकेज वाला, दूसरा है ए ग्लाइकोन पार्ट के बेसिस पे, और तीसरा है ग्लाइकोन पार्ट के बेसिस पे हम यहाँ पर क्लासीफाई कर रहे हैं। एक और classification आपको दे रखा है थेरेपेटिक classification. थेरेपेटिक classification मतलब कि उसकी मोड ऑफ एक्शन वाला classification. तो चलिए स्टार्ट करते हैं classification ऑफ glycosides, जहां पर हमने देखा लिंकेज, ए ग्लाइकोन, ग्लाइकोन और थेरेपेटिक एक्शन। तो यहाँ पर है सबसे पहला on the basis of linkage. अगर लिंकेज के बेसिस पे मैं बात करूं, हमें सिर्फ एक ही पढ़ना है जो कि लिंकेज वाला है, क्योंकि ज्यादा डिटेल हमें पढ़नी नहीं है। तो लिंकेज के बेसिस पे अगर मैं बात करूं तो लिंकेज के बेसिस पे जो glycosides है वो क्लासिफाई होते हैं ओ सी एन एस, मतलब ग्लाइकोन और ए ग्लाइकोन के पार्ट के बीच में, जैसे मान लीजिए ए ग्लाइकोन पार्ट है और ये ए ग्लाइकोन पार्ट है, तो ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में या तो ओ आ सकता है या फिर सी आ सकता है, या फिर एन आ सकता है, या फिर एस आ सकता है। इन दोनों तरफ क्या रहेगा, glycone aglycone, glycone aglycone, glycone aglycone. मतलब शुगर और नॉन शुगर के बीच में आ सकता है ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर। तो प्यार से बुलाओ ओ सी एन एस, ठीक है, सी एन एस आपका है ना सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ऐसे याद रखो। तो आप प्यार से बोलो ओ सी एन एस, तो आपको classification याद हो जाएगा। सिंपल सा है, ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में आपको ओ आ सकता है, ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में सी, एन और एस, ये सारे आ सकते हैं। अभी देखो, जैसे मैं ओ का एग्जांपल दूं कि ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में ओ वाला जो ग्रुप है, ओ वाला जो ग्लाइकोसाइड लिंकेज है वो कब आएगा। तो ये ग्लाइकोन है जिसके पास ओ एच है, देखो ग्लाइकोन है जिसके पास क्या है यहाँ पर ओ एच, और इधर ए ग्लाइकोन है और इस ए ग्लाइकोन के पास भी क्या है, ओ एच है। अभी यहां से क्या होगा पता है, पानी निकल जाएगा इस तरह से। इस तरह से जब पानी निकलेगा तो हम यहाँ पे बोलेंगे माइनस एच टू ओ, और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, ग्लाइकोन के साथ ओ, तो ग्लाइकोन के साथ ओ और ए ग्लाइकोन के साथ कुछ भी नहीं, तो ए ग्लाइकोन यहाँ पे जुड़ गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में ओ आ चुका है। यहाँ से सिर्फ हमने पानी निकाला है, देखो ये एच और ये ओ एच, पानी निकाल दिया, अच्छी बात है, निकालना चाहिए टाइम टू टाइम रिएक्शन में से। और ये जो ओ है ये यहाँ पर एज इट इज आ गया, तो ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन इस तरह से जुड़ जाएगा। नेक्स्ट आपको दे सकते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल सी glycosides का भी ऐसे ही है, देखो ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में सी आ गया, एन का भी ऐसा ही है और एस का भी ऐसा ही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में एन आ गया और यहाँ पर ग्लाइकोन ए ग्लाइकोन के बीच में एस आ गया। अब यहाँ पर और भी classification दे रखे हैं, बट ये आपके काम के नहीं है, तो जिसको डिटेल पढ़नी है वो नोट्स में से पढ़ सकता है। नेक्स्ट हम चलते हैं identification test फॉर glycosides. इनको आप ध्यान से सुन लीजिए क्योंकि ये फिफ्थ सेमेस्टर में बहुत बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं। देखिए जो glycosides होते हैं उनके जनरल टेस्ट हम स्टार्ट करते हैं। तो ग्लाइकोसाइड में एक होता है टेस्ट ए, एक होता है टेस्ट बी। जो टेस्ट ए होता है उसमें पहले सबसे पहले आपको पाउडर ड्रग लेना है, जो भी आपका ड्रग है उसको ले लेना है, उसको वाटर के साथ डाइल्यूट करना है। सबसे पहले हमने ड्रग लिया, ड्रग को वाटर के साथ डाइल्यूट किया, उसके बाद उसको एक्सट्रैक्ट किया, ठीक है, एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस करी, फिल्ट्रेशन की प्रोसेस करी, उसके बाद जो आया है उसको हम बोलेंगे एसिड एक्सट्रैक्ट। तो यहाँ पर आपने क्या करा, सबसे पहले आपकी ड्रग ली, मैं वापस बता देता हूँ, ग्लाइकोसाइड का टेस्ट पढ़ रहे हैं हम। सबसे पहला जनरल टेस्ट है टेस्ट ए, जहां पर आपको पाउडर ड्रग लेनी है, पानी के साथ मिलाना है। अब हमें करना है फिल्ट्रेशन। सबसे पहले ड्रग लिया, ड्रग को वाटर के साथ डाइल्यूट किया, अब हमें करना है फिल्ट्रेशन, और फिल्ट्रेशन करने के बाद जो एक्सट्रैक्ट आएगा वो एसिड एक्सट्रैक्ट होगा। लाइक उसमें एसिड मिला के उसको हम कैसा बना देंगे, एसिडिक एक्सट्रैक्ट बना देंगे। फिर उसमें हम NaOH मिलाएंगे ताकि वो बेसिक हो जाए।
उसमें हम क्या मिलाएंगे, NaOH। तो सबसे पहले ड्रग लिया, पानी डाला, फिल्टर किया, एक्सट्रैक्ट निकाला, जो एक्सट्रैक्ट आया उसमें NaOH डाल दिया, ठीक है। और अब हमें क्या डालना है उसमें, फेलिंग ए, फेलिंग बी, ये सॉल्यूशंस होते हैं, फेलिंग ए, फेलिंग बी। तो फाइनली आपको रेड पीपीटी मिल जाएगी। अगर प्रेसिपिटेट आपका रेड कलर का आ रहा है तो मतलब ग्लाइकोसाइड प्रेजेंट था। तो सिंपल सा है, सबसे पहले वो ड्रग ले लो, सैंपल ले लो जिसको आपको चेक करना है, उसमें पानी मिला दो, फिल्टर कर लो, जो भी एक्सट्रैक्ट आया उस एक्सट्रैक्ट में NaOH मिला दो, फिर फेलिंग ए और बी मिला दो, और इसके बाद अगर आपके पास रेड पीपीटी आती है तो glycosides था, और अगर नहीं आती तो वहां पर कोई भी ग्लाइकोसाइड नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टेस्ट बी। सबसे पहले वही पाउडर ड्रग लिया, वाटर लिया, और यहाँ पर हमें करना है बॉईल। यहाँ पर हमने सीधा फिल्टर कर लिया था, यहाँ पर हमें बॉईल करना है, देन फिल्टर करना है। और बॉईल करने के बाद जो भी हमारे पास एक्वस एक्सट्रैक्ट आएगा, एक्वस एक्सट्रैक्ट मतलब गीला पानी वाला, उसमें हमें और वाटर ऐड करके फेलिंग ए भी ऐड करके अगर उसमें भी रेड पीपीटी आ रही है तो हमारा ग्लाइकोसाइड प्रेजेंट है। तो देखो ए और बी काफी हद तक सिमिलर है। सबसे पहले पाउडर ड्रग, फिर dilute with water, filter, extract, उसमें NaOH डाल दो, फेलिंग ए और बी ऐड कर दो, रेड पीपीटी आ जाएगी। उसके बाद टेस्ट बी में क्या करना है, वही पाउडर ड्रग लिया, पानी डाला, बस यहाँ पर बॉईल करके फिल्टर करना है, और जो भी एक्सट्रैक्ट आएगा वो एक्वस रहेगा, उसमें और पानी डालकर फेलिंग ए बी मिक्स कर कर रेड पीपीटी इसमें भी आ जाएगी। तो अगर at the end red PPT आ रही है तो इसका मतलब है कि ग्लाइकोसाइड है। तो ग्लाइकोसाइड प्रेजेंस कैसे पता करेंगे, अगर रेड पीपीटी आ रही है मतलब glycosides है। और भी कई तरह के आपको टेस्ट दे रखे हैं, जैसे यहाँ पर मैंने सिंपल सिंपल टिक किए हुए हैं, बलजीत टेस्ट हो गया, लीगल्स टेस्ट हो गया, फॉर्म टेस्ट हो गया, हीमोलिटिक टेस्ट हो गया, शिनोडा टेस्ट हो गया। तो ये जो टेस्ट है, लाइक बलजीत में हम क्या करेंगे, सोडियम पिक्रेट के साथ हमारे ड्रग को मिला देंगे, तो अगर वहां पर ऑरेंज कलर आता है मतलब हमारा ग्लाइकोसाइड प्रेजेंट है। लीगल टेस्ट में हम क्या करेंगे, pyridine, alkaline solution of sodium nitroprusside, और अगर रेड कलर आता है तो मतलब हमारा ग्लाइकोसाइड है। तो सब सिंपल सिंपल है। देखो अगर आपको बलजीत टेस्ट करना है तो सैंपल ले लो, उसमें सोडियम पिक्रेट मिला के अगर ऑरेंज कलर आता है तो सैंपल में ग्लाइकोसाइड है। फिर अगर आपको लीगल टेस्ट करना है तो सैंपल लो, सैंपल में सबसे पहले पिरिडीन, फिर alkaline solution of sodium nitroprusside, फिर अगर उसके बाद रेड कलर आता है मतलब हमारे सैंपल में ग्लाइकोसाइड है। फिर फॉर्म टेस्ट है, अगर फ्रोथ बनती है मतलब ग्लाइकोसाइड था। हीमोलिटिक टेस्ट जहां पर आरबीसी रप्चर होती है मतलब ग्लाइकोसाइड था। तो इस तरह से आप glycosides की प्रेजेंस को पहचान सकते हैं। काफी सारे टेस्ट मैंने आपको पढ़ा दिए, टेस्ट ए, टेस्ट बी, उसके बाद बलजीत, लीगल, फॉर्म, हीमोलिटिक और नेक्स्ट इज शिनोडा टेस्ट। तो शिनोडा में भी कुछ नहीं करना, सबसे पहले सैंपल, सैंपल में डालो alcoholic extract, concentrated HCl, magnesium turning के बाद अगर इन सब के बाद वहां पर पिंक या रेड कलर आता है मतलब ग्लाइकोसाइड है, और अगर पिंक और रेड कलर नहीं आता, मान लो ब्लू आ गया, तो वहां पर glycosides नहीं है, क्योंकि glycosides होता तो पिंक और रेड कलर आता।
तो हमारे सैंपल में हमने इजीली चेक कर लिया with the help of alcoholic extract, concentrated HCl, magnesium turning. अगर एट द एंड पिंक और रेड कलर आ रहा है मतलब ग्लाइकोसाइड है, और अगर पिंक और रेड कलर नहीं आ रहा, कुछ और कलर आ रहा है तो glycosides नहीं है। इस तरह से आप glycosides को टेस्ट कर सकते हो। These are the identification test for glycosides. कई सारे यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं, पर जो मेन मेन थे वो सारे मैंने आपको बता दिए। सात टेस्ट मैंने आपको बता दिए जो कि more and more than sufficient है। तो यहाँ पर हमने देखा classification और अच्छे से समझा उसको। उससे पहले हमने देखा ग्लाइकोन एग्लाइकोन, ग्लाइकोन एग्लाइकोन के बाद हमने देखा physical and chemical properties. So these are all about glycoside. अब नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करने वाले हैं glycosides के बाद फ्लेवेनॉइड को। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day, thank you, subscribe and share for more.